प्रभु यीशु मसीह का जन्मदिन आज दुनिया भर में क्रिसमस के रूप में मनाया जा रहा है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सहित देश के विभिन्न नेताओं ने क्रिसमस के अवसर पर लोगों को बधाई दी है। अपने संदेश में श्री मोदी ने कहा कि क्रिसमस का ये विशेष दिन समाज में सद्भाव और उल्लास की भावना को प्रदर्शित करता है। प्रदेश की राज्यपाल अनुसुईया उइके और मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने भी क्रिसमस के अवसर पर प्रदेशवासियों को हार्दिक बधाई और शुभकामनाएँ दी हैं। राजधानी रायपुर के बैरन बाजार स्थित सेंट जोसेफ चर्च सहित अन्य गिरजाघरों में आज सुबह से ही प्रार्थना सभाओं का आयोजन किया गया। उधर जशपुर जिले में इस बार विशेष उत्साह देखा जा रहा है। जिले के कुनकुरी में निर्मित एशिया के दूसरे सबसे बड़े चर्च में दूर दूर से श्रद्धालु पहुँच रहे हैं। पिछले दो वर्षों में कोरोना के कारण लोगों को घर पर ही रहकर त्यौहार मनाना पड़ा था, लेकिन इस बार कोरोना की स्थिति नियंत्रित होने के कारण लोग बड़ी संख्या में चर्च आ रहे हैं। इस संबंध में जशपुर के बिशप एमेन्युअल कैरकेट्टा ने बताया कि दूर दराज से आने वाले श्रद्धालुओं के लिए चर्च में प्रार्थना सभाओं की विशेष व्यवस्था की गई है।
चूँकि अभी लॉकडाउन समाप्त हो गया, कोरोना काल भी लगभग समाप्त है, तो सभी पल्लियों में बढ़ चढ़ के तैयार हो रही है। और जैसे मेरे पास अभी मैसेज आ रहा है धर्म प्रांत के हर पल्ली से कि वे तो इस बार बहुत ही सही तरीके से और योजनाबद्ध इस क्रिसमस को मनाने का प्रयास कर रहे हैं। और इसी के साथ में और एक मैसेज जोड़ते जा रहे हैं कि हमको तब हमारे इर्द गिर्द जितने भी हमारे दूसरे धर्मावलंबी हैं उनको भी हम साथ में लेने का प्रयास करेंगे। और जो उस क्षेत्र के हैं तो जितने भी जाति के जो अगुए लोग हैं उनके साथ मिलकर अपने क्रिसमस के संदेश को देने का प्रयास करें।
गौरतलब है कि कल रात से ही कुनकुरी के गिरजाघर में यीशु मसीह के जन्मोत्सव की तैयारियाँ होने लगी थी। आज सुबह प्रार्थना सभाओं के साथ कैरोल गायन भी किया गया। चर्च के बाहर प्रभु यीशु के जीवन पर केंद्रित प्रदर्शनी भी लगाई गई है। प्रदेश के अन्य जिलों में भी क्रिसमस का त्यौहार उत्साह और उमंग के साथ मनाए जाने के समाचार मिल रहे हैं।